क्या आपको याद है वो लम्हा जब आपसे किसी ने पूछा कि चलो यार बाजार चलते हैं और आपने बोला यार मेरा एक दिल कर रहा है मैं जाऊं, एक दिल कर रहा है ना जाऊं। अब ये जो एक दिल कर रहा है मैं जाऊं या एक दिल कर रहा है ना जाऊं, इसको हम binary data बोलते हैं। यस और नो, आप या तो जाते हैं या नहीं जाते। ऐसा नहीं होता कि आप एक जगह पे स्टक रहे और आप कहें कि मैं चला भी गया मैं नहीं भी गया, ठीक है। तो इसी डेटा को हम Data Analysts बहुत ही अच्छे तरीके से यूज करते हैं और इसको हम binary data बोलते हैं। मशीन लर्निंग के अंदर इसको बाइनरी क्लासिफिकेशन भी बोला जाता है। अगर आप चले गए तो उसको बोला जाता है हाँ चला गया, अगर नहीं गए तो नो में आंसर आता है, यस और नो, ट्रू और फॉल्स, जीरो और वन। अब ये binary data होता है क्या, इसके कौन से प्रोज हैं कौन से कॉन्स हैं Data Analyst के अंदर, let's see on this screen. आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ साथ साथ नोटबुक पे जरूर लिखते जाएं, वरना बिलीव मी आप भूलते जाएंगे और आगे आने वाले दिनों में आपको बहुत ज्यादा नुकसान होगा। See you now in the binary data classification या binary data होता क्या है। अगर हम binary data की बात करें तो binary data एक ऐसा डेटा है जिसकी सिर्फ और सिर्फ दो वैल्यूज होती हैं, data with only two possible values, इससे ज्यादा इसकी वैल्यू हो ही नहीं सकती। वो वैल्यूज क्या होती हैं, या तो यस होती है वैल्यू या नो होती है, या तो ट्रू होती है वैल्यू या फॉल्स होती है, या तो ऑन होती है वैल्यू या ऑफ होती है, या तो जीरो होती है वैल्यू या वन होती है। तो डिपेंड करता है कि आपके पास डेटा किस किस्म का है और आपको उसको डेटा को दो किस्म की वैल्यूज कैसे असाइन कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास मल्टीपल किस्म का डेटा है और उसमें एक कॉलम है जिसका नाम है सेक्स, या आप इसको जेंडर भी बोल सकते हैं। जेंडर वाले डेटा को अगर आप क्लासीफाई करने बैठ जाएं और इस जेंडर वाले डेटा के बारे में अगर आप बात करने बैठे तो जेंडर जो है बेसिकली वो या तो मेल हो जाता है या फीमेल हो जाता है। ऑब्वियसली हमारे पास अदर जेंडर भी होता है, अगर आप अदर की बात करेंगे या थर्ड जेंडर की बात करेंगे then you can not say कि ये binary data है। binary data में या तो यस होगा या नो होगा, या मेल होगा या फीमेल होगा, कोई गया होगा या नहीं गया होगा, कोई सच्चा होगा या नहीं सच्चा होगा, किसी चीज को ऑन किया होगा या किसी चीज को ऑफ किया होगा, किसी चीज की वैल्यू जीरो होगी या वन होगी, डिपेंडिंग अपॉन द सिनेरियो के वन जो है वो यस को शो करता है या जीरो नो को शो करता है। सो यूजुअली आपके पास दो किस्म की वैल्यूज होती हैं। दिस इज वेरी सिंपल। ये बेसिकली एक कैटेगोरिकल ही टाइप है, ये ग्रुपिंग करती है चीजों को दो बड़ी कैटेगरीज में, यस और नो में, ट्रू और फॉल्स में। और ये सिंपल होता है एंड क्लियर वे में आपको बताता है कि कौन क्या है। से फॉर एग्जांपल अगर हम मैन और वुमेन का कंपैरिजन करना चाहें, एक, एक डेटा है हमारे पास कि लड़कियों, अ, मर्दों या औरतों में सबसे ज्यादा टिप कौन देता है होटल के अंदर या रेस्टोरेंट के अंदर जब खाना खाते हैं, तो वो जो सिनेरियो है आप मल्टीपल लेवल पे जाने के बजाय आप सिर्फ मैन और वुमेन इन दोनों का डिफरेंस निकाल के आप बता सकते हैं कि किसने ज्यादा टिप दी है पिछले कुछ सालों के अंदर, सो ऑन एंड सो फोर्थ। और उस तरीके से आप क्लियरली आइडिया दे सकते हैं कि लड़के ज्यादा टिप देते हैं या लड़कियां देती हैं, ठीक है। And this is ideal for decision making process. और आप वहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि आइडियली आपको क्या करना है अपने बिजनेस की स्ट्रेटेजी के अंदर, जिसकी बेस पे आप अंदाजा लगा सके कि यार ठीक है, अगर लड़के ज्यादा जो टिप देते हैं तो उनको सर्विस भी हम रेस्टोरेंट के अंदर अच्छी देंगे अगर आपका रेस्टोरेंट का बिजनेस है। अगर आपका बिजनेस ही कोई और है then you will think in another way. मैं इसकी मिसाल देता हूं, अगर आप स्मोकिंग एरिया बनाना चाहते हैं अपने रेस्टोरेंट के अंदर तो आपको पता होना चाहिए कि कितने लोग हैं पिछले कुछ सालों में जो स्मोकिंग करने आ रहे हैं, ठीक है। और अगर आप देखें उनमें मैन एंड वुमेन, इन दोनों का अगर आप अंदाजा लगाएं तो दोनों को अगर सेपरेट वे में आपने बनाना है, अगर आपके पास रोजाना के 50 लोग स्मोकिंग वाले आते हैं आपके रेस्टोरेंट में और विमेन जो हैं वो सिर्फ 10 आती हैं, तो आप जो है यही से डिसीजन ले सकते हैं कि हमने जो मर्दों का स्मोकिंग रूम बनाना है वो बड़ा बनाना है, औरतों का छोटा सा भी बन जाए तो it's fine, because ratio of female smokers are far less than man smokers. So ये बिजनेस स्ट्रेटजीज होती हैं, ठीक है। आप बिजनेस स्ट्रेटजी, बिजनेस ड्रिवन या डेटा ड्रिवन decision making इस तरीके से करते हैं बेस्ड ऑन योर डेटा। अब जो binary data है ये आपको क्लियर पिक्चर बता देता है, but this lacks complexity obviously, क्योंकि ये क्लियरली क्लियर आपको सिंपली बता देता है कि क्या करना क्या नहीं करना, तो कम्प्लेक्सिटी नहीं होती। This is limited to two outcomes, आपकी हमेशा टू आउटकम्स होंगी, इससे ज्यादा नहीं होंगी। And this was binary data. Binary data बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस डेटा के ऊपर जरूर काम करें और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं कि कौन कौन सी और एग्जांपल्स हैं binary data की। रुकें जरा, सब्र करें। अगर आपने इस कोर्स में इनरोल नहीं करवाया हुआ तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आज इनरोल करवाएं और 3 माह के अंदर डेटा एनालिस्ट बन के अपनी कमाई का आगाज करें। ये समर बूट कैंप है, जून जुलाई अगस्त 2024 में मैं आपको डेटा एनालिस्ट बना के छोड़ूंगा इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखें। See you in the next lecture. Take care. अल्लाह हाफिज।